हमारे साथ मंच पर आपके सबसे प्रियनेथा और यहां के मुख्य मंत्री आदेने केच चंशेकर राओ जी मंच पर उपसेद दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विन केजिवाल जी पंजाब के मुख्य मंत्री श्री भगवत मान जी तीपी आई के जनल सेकेटरी आदेडी राजा जी और मंच पर उपसेद सभी बी आरेस पार्टी के सभी वरिष नेता यहां पर इस सभा में उपसेद बी आरेस पार्टी के संगठन के सभी पदादिकारी मिनिस्टर्स सांसर विधायक सभी नेता और बड़ी संख्या में जहां तक मैं देख सकता हूं मुझे लोगी लोग दिखाई दे रहे हैं सरी सर दिखाई दे रहे हैं मैं अगर बाई तरफ देखता हूँ मुझे लोगी लोग दिखाई दे रहे हैं सरी सर दिख रहे हैं दाई तरफ देखता हूँ तो सरी सर दिखाई दे रहे हैं और मैं जब सामने देखता हूँ जहां तक देख सकता हूँ वहां तक मुझे लोग दिखाई दे रहे हैं मैं इस एतिहासिक धर्ती पर खंबम की इतिहासिक धर्ती पर मैं आदे लिए के तियार साब का बहुत बहुत धनिवाद और आभार पिकड़ करता हूं का यहां पर इतनी बड़ी संख्या में आपने बुला करके पूरे देश को एक संदेज देने का काम किया है आज सुबह से लगातार हम लोग काम देख रहे हैं मैं सामने जहां पर बिल्डिंग में हम लोग बैठे थे यह इंटिगेटर जो आफिस बनी है कॉम्पलेक्स बना है एक यह उधारण है सरकारों के लिए कि एक जगे कैसे अधिकारी बैठ सकते हैं और जनता को तकलीव और परेशानी नहीं होगी एक ही जगे पर समस्या का समादान हो जाएगा यह खमम वो धर्ती है जिसने हमेशा इतिहास बनाने का काम किया है यहां के लोगों ने बड़ी से बड़ी हुकूमत रही होगी ताकते रही होगी उनके खिलाफ अपनी आवाज उठाने का काम किया है यहां के किसान यहां के नौजवान अगर किसान कभी इखटे हुए हैं और अपनी आवाज को बुलंद करना पड़ा होगा तो यहां के किसान इखटे हो करके अपनी आवाज बुलंद करकर के उस समय की हुकूमत को हिला के रख दिया मुझे उम्मीद है कि आने वाले समय में जो हालात हैं देश के जिन परस्षितियों से हम लोग गुजर रहे हैं जहां भारत सरकार और खासकर भारती जनता पार्टी जिसकी सरकार दिल्ली में है एक-एक सरकारें जो चुनियों ही उनको परिशान कर रही है चाहे वो आपकी सरकार हो और चाहे आपके बियरेस की पार्टी की सरकार हो जो सहोग और जो मदद और जो लोगतंत में सम्मान मिलना चाहिए वो सरकार सम्मान नहीं दे पारी समय समय पर रुकाबट कैसे पैता हो नेताओं को कैसे परिशान किया जाए उनके खिलाफ क्या साजिश की जाए उनके विपश्च के लोग जो उनके सामने खड़े हो करके सवाल पूचते है उनको किस सड़यन से उनको दबाया जाए उनकी छवी कैसे खराब की जाए ये भारती जन्ता पार्टी की सोची समझीती रणनीत के तहित काम कर रहे हैं जो संसाएं हमें न्याय देना चाहती हैं जहां से हम न्याय के लिए पुकार सकते हैं उन संसाओं को भी दबाब बनाने का काम अगर कोई कर रहा है तो भारती जन्ता पार्टी कर रही है अभी कली भारती जंता पार्टी की मीटिंग खतम हुई है और उन्होंने का कि चार सो दिन बाकी हैं हमें तो लगता था कि ये सरकार तो वो है जो दावा करती थी कि हटेगी नहीं अब तो वो स्वें स्वीकार कर रही है कि अब चार सो दिन हैं जो सरकार अपने दिन गिनने लगे जो सरकार अपने दिन बताने लगे समझ लो ये 400 दिन बाद सरकार रुखने वाली नहीं है अब तो 399 दिन बचे हैं और जैसा कि भारती जनता पार्टी का समय समय पर जो बुनियादी मुत्ते हैं कि महगाई कैसे कम हो गुरोजगारी कैसे कम हो हमारे लोग जो भारत शोड़ करके चले जा रहे है कुछ लोग तो अपनी खुशाली के लिए जा रहे है लेकिन बड़ी संक्या में लाखों लोग ऐसे है जो धन दौलत उनके पास है वो इस देश में रहना नहीं चाते क्योंकि ये सरकार उनको रहना नहीं देना चाती इनके पास बुनियादी ठोस मुद्दे जो किसान की जरुवत के वो नहीं पूरे कर रहे हैं आपको सब को याद होगा यही बीजेपी के लोगों ने कहा कि हम किसानों की आए 2022 तक दोगनी कर देंगे किसान की आमदनी दुगनी हो जाएगी हाला कि 2023 शुरू हो गया है लेकिन मुझे तो यह लगता है किसान की तकलीफ और परेशानी को देख करके इन भारती जनता पार्टी के लोगों का 2022 सभी खतम नहीं होगा इनका 22 खतम नहीं होगा 23 आगया 24 आजाएगा लेकिन भारती जनता पार्टी ने जो वादा किया था कि 22 तक हम किसानों की आए दोगनी कर देंगे वो अभी दोगनी नहीं हुई है हमारा किसान तकलीफ और परेशानी में है उसको वादा तो कर रहे हैं लेकिन जो बुनियादी उसे मदद मिलनी चीए वो मदद नहीं मिल पा रही है यह हमारा जो नौजवान देहाई दे रहा है यह नोकरी और रोजगार की तलाश में अपना भविस्ट चौपट कर रहा है यह सरकार कोई ठोस कदम नहीं उठा पा रही है आपका प्रदेश में तो सरकार है जहां मुख्यमंत्री काम कर रहे हैं लेकिन हम तो अपने प्रदेश में देखते हैं जहां पर बड़े पेमाने प और investment meet के बहाने लोगों को धोका देंगे ये प्रचार के माद्यम से धोका देना चाहते हैं वैसे तो समय समय पर देश के लोग और देश के जो नेता होते हैं वो G20 के अध्यक्ष्टा कर रहे हैं लेकिन इस बार इन्हें मौका मिला है अध्यक्ष्टा करने का मुझे लगता ह है कि केबल चुनाव के लिए इपरचार करेंगे उसमें कोई ठोस कदम ने उठाएंगे इसलिए आज जब हम इतनी बड़ी संक्या में लोगों के सामने खटे हुए हैं जहां मुझे लोगी लोग दिखाई देने हैं उनके सामने मैं कह सकता हूं कि अगर तिरंगाना में सफ उत्तवदेश से हटाईए यू-पी से हम लोग मिल करके उनको हटाने का काम करेंगे हुए है हम यूपी वाले जानते हैं कि जिनने प्रण मंत्री बनना है वो उत्तवदेश जरूर आते हैं इसलिए आपने देखा होगा गुज्राज से उत्तवदेश आए अगर गुज्रा ते बात वो नई छोड़ते रहें कि लेकिन उत्व देस के साथ जो दो दो घृका हुआ है उसकी आप कल्पना नहीं मागंगा वैसी की वैसी है नदी साफ नहीं है नदी को साफ नहीं कर पाए मुझे खुशी एजबात की कि जब मैं मुख्यमंत्री था उस समय आपके मुख्यमंत्री जी ने एक फैसा लिया था कि यहां पर किसानों के खेट तक और घरों में पानी पीने का कैसे इंतजाम किया जाए वो जो इंटिकेडिर इरिगेशन सिस्टम का आपने शुरुआत की मैं आपको बढ़ाई देता हूँ और जंता को भी बढ़ाई देता हूँ उनका धन्यवाद देता हूँ कि आपके प्रदेश से शुरुई योजना जहां पर खेट को पानी घर में पानी का इंतजाम किया वही तो भारत सरकार नकल कर रही है जो आज भारत सरकार नकल कर रही है वो कहीं न कहीं आपकी देन है जिस सरकार ने एक उधारन पेश किया हो और नकेबर इरिगेशन में और भी छेत्रों में जिस सरकार ने एक जा जा है